Hello friends, आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे हार्ट की हेल्थ जानने के लिए कौन-कौन से टेस्ट होते हैं। हार्ट हमारे शरीर का एक इम्पोर्टेंट पार्ट है। ये पूरे शरीर को ऑक्सीजन और ब्लड सप्लाई करता है, इसलिए हार्ट का हेल्दी रहना बहुत ज़रूरी है। हार्ट की हेल्थ जानने के लिए कुछ टेस्ट होते हैं जो एक बार ज़रूर करवाने चाहिए। जिनकी भी एज 20 साल या 20 से ऊपर है उनको एक बार ये टेस्ट ज़रूर करवाने चाहिए। सबसे पहले ब्लड टेस्ट है, जिनमें एक CBC complete blood count, इसमें ये देखना है आपका हीमोग्लोबिन कितना है, क्योंकि हीमोग्लोबिन नॉर्मल रहना बहुत ज़रूरी है हार्ट की हेल्थ के लिए। दूसरा blood sugar, अगर आपके ब्लड में शुगर लेवल ज़्यादा रहता है तो ये आपके हार्ट की बीमारी को 2 से 4 गुना बढ़ा देता है, इसलिए blood sugar नॉर्मल रखना ज़रूरी होता है। नेक्स्ट lipid profile, यदि आपके ब्लड में एलडीएल कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड का लेवल नॉर्मल से ज़्यादा है तो ये हार्ट ब्लॉकेज के रिस्क को बढ़ा देता है और आपके heart attack और ब्रेन स्ट्रोक की रिस्क को बढ़ा देता है। नेक्स्ट blood pressure, यदि आपके शरीर में blood pressure ज़्यादा रहता है तो ये आपके शरीर की नसों को डैमेज करता है और आगे चल के आपको heart attack, हार्ट फेलियर होना या ब्रेन हेमरेज होना ऐसी रिस्क को बढ़ा देता है। नेक्स्ट है आपका body weight और वजन। आपको अपना वजन अपने हाइट और एज के हिसाब से रखना है, क्योंकि यदि मोटापा होता है तो मोटापा कई बीमारियों का कारण बनता है। नेक्स्ट है ECG। ECG आपके हार्ट की इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को रिकॉर्ड करता है और ये बताता है कि आपकी हार्ट रेट है नॉर्मल है, लो है या हाई चल रही है। ECG से आपके heart attack हुआ है या आपके डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी है या वाल्व में कोई खराबी है, उसका भी आइडिया लग जाता है। नेक्स्ट है Echocardiography. Echo से ये पता चलता है कि आपके हार्ट की पंपिंग पावर कितनी है, आपके वाल्व ठीक हैं, आपके चैम्बर्स ठीक हैं, आपके हार्ट में कोई होल तो नहीं है। ये Echo एक सिंपल टेस्ट है, इसमें कोई दर्द नहीं होता, कोई रेडिएशन का एक्सपोजर नहीं होता है। इसके बाद में यदि किसी को चेस्ट पेन होता है और हल्का चेस्ट पेन है, कभी होता है कभी नहीं होता, एक्सरसाइज करने से, खेलने से उसका कोई रिलेशन नहीं है और कोई सिम्टम नहीं है, तो आप एक नेक्स्ट टेस्ट है TMT या ट्रेडमिल टेस्ट करवा सकते हैं। TMT test एक ट्रेडमिल मशीन पे आपको चलना रहता है, उसमें आपके ECG लगी रहती हैं और ये देखा जाता है कि जब आप एक्सरसाइज करते हैं आपके हार्ट पे लोड पड़ता है तो आपको कोई सिम्टम्स आते हैं या फिर आपके ECG में कोई चेंज आता है या नहीं है, ये देखा जाता है। अब यदि किसी को चलने पे, एक्सरसाइज करने पे, खेलने पे या सीढ़ियाँ चढ़ने पे सांस फूलती है, छाती में भारीपन और दर्द लगता है, पसीना आता है, घबराहट होती है और जैसे आप रेस्ट करते हो तो आपको रिलीफ मिल जाता है। फिर आप दोबारा चलते हो, एक्सरसाइज करते हो, दोबारा वही सिम्टम आते हैं, रेस्ट करते हो, रिलीफ मिल जाता है। इस कंडीशन को एंजाइना बोलते हैं। इसमें ये होता है कि आपके जो शरीर को या हार्ट को जितना ब्लड सप्लाई चाहिए उतना, जितना उसकी डिमांड होती है उतनी उसको सप्लाई नहीं मिल पाती, इसलिए आपको ये सिम्टम्स आने लग जाते हैं। इस कंडीशन को एंजाइना बोलते हैं और ऐसी कंडीशन में फिर आपको Angiography कराना रहता है। Angiography से ये पता लग जाता है कि आपके हार्ट में कोई ब्लॉकेज है या नहीं है और ब्लॉकेज है तो कितना परसेंटेज।